चलो दोस्त, जय Hind, welcome back to my channel Shiksha Setu नहीं सॉरी kkg classes. अब शिक्षा सेतु हम इसलिए बोल देते हैं, क्लास टेंथ का क्लास जस्ट अभी करा के आए हैं। <laughs> आ, हो जाता है कभी कभी, ठीक है ना, क्योंकि शिक्षा सेतु भी मेरा चैनल है और kkg classes भी मेरा चैनल है। तो अभी जो class 12th के साइंस पढ़ाई होने वाला है, इसलिए kkg classes पर लेकर आए हैं, ठीक है ना। आज का लेक्चर काफी खास, काफी झंदार झंदार होने वाला है, क्योंकि आज का क्लासेस है official model paper का। आपको class 12th की chemistry, official model paper class 12th के chemistry का देख सकते हो, class 12th की chemistry का लघुत्तरीय प्रश्न उत्तर, यानी कि इस लेक्चर में 20 आपको ऐसे लघुत्तरीय प्रश्न उत्तर दिए जाएंगे जो देखेगे तो आपको लगेगा कि सच में यार कुछ ना कुछ इस दम है। और आपको यह 20 क्वेश्चन याद करने में ज्यादा से ज्यादा लगेगा तो 20 से 25 मिनट लगेंगे, यानी कि आधे घंटे के अंदर यह Subjective याद हो जाएगा। और आपको जब याद करोगे तो कुछ आपको कॉन्फिडेंस आएगा कि भाई यह 20 क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, आपको एग्जाम में इसे 3 4 5 क्वेश्चन जरूर आ सकता है, ठीक है ना। तो चलिए लेक्चर को शुरू करते हैं। official model paper याद रखिएगा, ऑफिशियल तो ऑफिशियल, हमारे यहाँ झूठ का खेती नहीं होता। और 2025 के एग्जाम, एग्जाम के लिए है। चलिए लेक्चर को शुरू करते हैं, ठीक है ना। अगला तो यहाँ पे क्वेश्चन, सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है और हर क्वेश्चन का आप फिगर के साथ पढ़ाएंगे ताकि समझना आपके लिए आसान हो जाए। सबसे पहला क्वेश्चन है धात्विक ठोस क्या है। देखिए धातु की बात करते हैं, धात्विक ठोस, जैसे कि गोल्ड की बात कर ले, सिल्वर की बात कर ले, प्लेटिनम की बात कर ले, आयरन लोहा की बात कर ले, कॉपर की बात कर ले, एल्युमिनियम की बात कर ले, तांबा की बात कर ले, ये सब क्या है आपका एक धातु है और ये ठोस भी है धातु भी है। तो धात्विक ठोस किसे कहते हैं? देखो धातु के साथ ठोस होना चाहिए, जैसे कुछ धातु ऐसे होते हैं जो ठोस नहीं होता है, ठीक है ना। जैसे यह धातु आपका ठोस है, जैसे पारा, पारा लिक्विड फॉर्म में पाया जाता है, धातु तो है लेकिन पारा क्या लिक्विड फॉर्म में द्रव के रूप में होता है। लेकिन यहाँ पे जो भी यहाँ पे जो मेंशन किया गया, चाहे लोहा, चांदी, सोना, प्लेटिनम की बात करें, कॉपर की बात करें, एल्युमिनियम की बात कर ले, टाइटेनियम की बात कर ले, क्रोमियम की बात करें, मैग्नीशियम की बात कर ले, सब क्या है, ये सब आपका ऐसे ठोस, ऐसे धातु है जो ठोस है। तो ये क्या धात्विक ठोस क्या है? तो इस प्रकार के ठोस में अवयवी कण धातु धनायन होते हैं। अवयवी कण क्या होते हैं? धातु धनायन होते हैं। मतलब समझिए, ऐसे ठोस, ऐसे धातु जिसके अवयवी कण धातु धनायन, यानी कि जब तक इसमें धातु नहीं होगा तो फिर वो धात्विक ठोस आएगा कहां से? और लकड़ी भी तो ठोस ही है, तो लकड़ी में धातु के कण थोड़ी होते हैं। तो वही कहा गया इस प्रकार के ठोस में अवयवी कण क्या होते हैं? धातु धनायन होते हैं। और इससे ही हम धात्विक, और क्या होता है, जो धात्विक बंधन के द्वारा बंधे होते हैं, धातु के बंधन के द्वारा जुड़े होते हैं, उसे धात्विक बंधन कहते हैं। अब धात्विक ठोस कहते हैं। अब बताओ ये दो लाइन का डिफिनीशन, इससे इजी डिफिनीशन कहीं मिलने वाला है?
नहीं मिलेगा। तो इसलिए फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करिए मेरे दोस्त, और प्लीज Telegram join करके, और ऑल सब्जेक्ट का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर आ चुका है, सजेशन आ चुका है, नंबर दिख रहा है, कंटेक्ट करके ऑल सब्जेक्ट का, चाहे ऑब्जेक्टिव हो, चाहे Subjective हो, चाहे लॉन्ग क्वेश्चन हो, सब आंसर के साथ आपको मिल जाएंगे व्हाट्सएप के माध्यम से, तो व्हाट्सएप पे मिल जाएगा, ऐप से लेना चाहो ऐप डाउनलोड कर लेना kkg classes का, ठीक है ना। तो इस प्रकार के देखो, याद करना धात्विक ठोस क्या है। इस प्रकार के ठोस में अवयवी कण धातु धनायन होता है जो धात्विक बंधन द्वारा जुड़े होते हैं, धात्विक ठोस कहलाता है। जो आपके एग्जाम्पल के तौर पे आप लिखना है तो सोना, चांदी, प्लेटिनम, एल्युमिनियम, लोहा, कॉपर, कुछ भी, मतलब जो कि ठोस धातु है, ठीक है, तो आराम से लिख सकते हो, ये इजी तरीका से हो जाएगा। जैसे आप यहाँ पे एग्जाम्पल पे दे रखे हैं, ऐसा नहीं कि यहाँ पे देखो एग्जाम्पल में सोडियम है, मैग्नीशियम है, यहाँ पे कैल्शियम है, एल्युमिनियम, क्या है सब यहाँ पे धातु है, और क्या है बेसिकली ये ठोस धातु है, ठीक है। आगे चलिए, अगले क्वेश्चन है कि फ्रेंकल दोष क्या है। ऐसे दोष तो दो तीन प्रकार के होते हैं, एक होता है बिंदु दोष, बिंदु दोष तीन प्रकार का होता है, एक शटकी दोष, फ्रेंकल दोष, अंतराकाशी दोष। तो फ्रेंकल दोष क्या है, शटकी दोष क्या है, समझिए। देखिए शटकी दोष एवं फ्रेंकल दोष दोनों एक साथ ही पढ़ना होता है, लेकिन यहाँ पे केवल जो official Model Paper में सिर्फ यही था, फ्रेंकल दोष किसे कहते हैं। तो फ्रेंकल दोष की बात करें तो जैसे कि आपके रूम में बहुत सारा सामान रखा हुआ है, जैसे कि आपका ये रूम का एक कक्षा है, ठीक है, रूम है, इसमें बहुत सारा अवयवी कण है। देखो यहाँ पे कण है, यहाँ पे कण है, जो प्लस माइनस के रूप में पूरे में कण है, देखिए यहाँ पे है ना, यहाँ पे। तो यहाँ से क्या करेगा, एक अवयवी कण, मतलब इसमें से अवयवी कण जो छोटा छोटा कण है, यानी कि एक एक कोशिका जिसको कहते हैं अवयवी कण, निकल के क्या करेगा, जब बाहर निकल जाएगा, I mean यहाँ से कहीं भी अवयवी कण यहाँ से अगर निकला और निकल के गायब हो गया, मतलब बाहर निकल गया। जैसे कि कोई रूम में, कमरे में बहुत सारा सामान रखे हुए हैं, उस रूम के कमरे का कुछ सामान हम दूसरे रूम में शिफ्ट कर देंगे तो वहां के क्या होगा, जगह खाली हो जाएगा, तो उसे हम कहते हैं शटकी दोष। तो शटकी दोष पहले समझ लीजिए। तो शटकी दोष क्या है, तो उस दोष में अवयवी कण अपने जालक बिंदुओं को छोड़कर गायब हो जाता है, मतलब बाहर निकल जाता है। जैसे कि यहाँ से अवयवी कण देखो, यहाँ का अवयवी कण नहीं है, है नहीं, तो यहाँ के उठ के क्या होगा, गायब होगा। यहाँ पे दिख रहा है ना आपको, तो शटकी दोष में यहाँ पे नहीं रहेगा, यहाँ पे खा, यहाँ भी खाली रहेगा, क्या वो यहाँ से उठकर गायब हो गया, तो उसे शटकी दोष कहेंगे। फ्रेंकल दोष क्या कहता है, फ्रेंकल दोष कहता है इस दोष में जो अवयवी कण है अपने जालक बिंदुओं को छोड़कर कहाँ चला जाता है, अंतराकाशीय स्थान में चला जाता है। इसको समझिए क्या हुआ, जिससे कि कोई रूम का सामान उसी रूम में एक टेबल से दूसरे टेबल या एक कोने से दूसरे कोने पर शिफ्ट कर दिए, एक कोने से दूसरे कोने पर शिफ्ट कर दिए, तो क्या उसी रूम का उसी में रहा, यानी कि घनत्व में कोई परिवर्तन नहीं हुआ, सिर्फ उसके जगह में परिवर्तन हुआ। टेबल से उठाकर कुर्सी पर डाल दिए, पहले टेबल था, पहले कुर्सी, बाद में कुर्सी। उसी तरह से क्या कहता है फ्रेंकल दोष में, फ्रेंकल दोष।
यानी कि इस दोष में जो अवयवी कण होता है, अवयवी कण यानी कि इकाई कोष्ठिका जो छोटी छोटी कण होता है, अवयवी कण अपने जालक बिंदुओं को छोड़कर, ये जालक बिंदु था, जालक बिंदुओं को छोड़कर अंतराकाशीय स्थान, जो यह अंतराकाशीय जो खाली जगह दिख रहा है अंतराकाशीय स्थान कहलाता है। इसमें कहीं भी अंतराकाशीय स्थान में जब चला जाता है, इसे हम लोग बोलते हैं फ्रेंकल दोष। समझ में आया? और दो लाइन का डिफिनेशन है, बोलो याद होगा कि नहीं? याद हो गया ना? बिल्कुल हो गया। और इसी तरह से पूरे इंपॉर्टेंट पूरे बुक का सिलेक्टेड मिल जाएगा, जो पूरे बुक का हंड्रेड इंपॉर्टेंट Subjective क्वेश्चन दे रहे हैं, जिसमें से दस में दस इजी से कर सकते हो आप, ठीक है ना। और बीस लॉन्ग क्वेश्चन दे रहे हैं, जिसमें तीन क्वेश्चन एकदम बिल्कुल गारंटी के बना आने वाला है। चार सौ ऑब्जेक्टिव दे रहे हैं, इजी तरीका से आ जाएगा। और ऑफिशियल पांच वो सेट Model Paper देंगे। Model Paper खरीदिएगा मत, नहीं तो फंस जाइएगा। आपको कैसे Model Paper लाना है मैं आपको बताऊंगा, टेंशन मत लो। अगले क्वेश्चन है आपको three number question. Three number question कहता है समप्रासरिक घोल किसे कहते हैं? घोल मतलब होता है विलयन। क्या होता है? विलयन। तो समप्रासरिक विलयन किसे कहते हैं या समप्रासरिक घोल किसे कहते हैं? बात वही है, ठीक है ना। तो समप्रासरिक विलयन, देखो दो लाइन का डिफिनीशन, हमारे यहाँ डिफिनीशन इतना अपने लैंग्वेज में दिया जाता है, इतना सटीक दिया जाता है ना कि आराम से एक दिन में याद कर सकते हो पूरी तरह से। याद रखना, सामान्य ताप पर, सामान्य ताप पर एक नॉर्मल टेम्परेचर सामान्य पर, यहाँ पे अलग नहीं, जैसे कि दो चीज बना रहे हैं, दाल बना रहे हैं, चावल बना रहे हैं, लेकिन दोनों का टेम्परेचर कम बेस करके बना। जैसे कोई कोई वस्तु होता है जो कोई हाई लेवल पर बनता है, कोई कोई होता है लो लेवल पर। हम लोग भुजिया बनाते हैं, भुजिया जानते होंगे, तो कहता है कि कम में ताप पर बनाई है, कम ताप पर, ठीक है। चाहे कोई खजूरिया उजरिया बनाते हैं, ठेकुआ जानते हैं ना, तो उसको लो ताप पर बनाया जाता है ताकि अंदर तक सीझे, मतलब कस के बना देंगे तो ऊपर लाल हो जाएगा, भीतर कांचे रह जाएगा, है ना। उसी तरह से कहता है सामान्य ताप पर जब दो विलयनों का परासरण दाब, यानी कि सामान्य ताप पर जब दो विलयनों का परासरण दाब समान होता है, परासरण दाब क्या होता है, समान होता है, तो उसे समप्रासरिक विलयन कहते हैं। देखो डिफिनीशन में कुछ नहीं है, सामान्य ताप पर जब दो विलयनों का दो विलयनों का परासरण दाब समान होता है, यानी कि मान ले हमारा एक विलयन यह है, एक विलयन यह है, सामान्य ताप पर इसका अगर 10 डिग्री सेल्सियस दिया गया, इसको भी 10 डिग्री सेल्सियस, ठीक है ना, 10 डिग्री सेल्सियस दिया गया, ठीक है, और दोनों का विलयन क्या होगा, समान होगा, बराबर, एक दूसरे से बराबर पाया जाएगा, तो इसको हम कहेंगे समप्रासरिक विलयन। तो याद रखना सामान्य ताप पर क्या कहा, सामान्य चाप पर जब दो विलयनों का परासरण दाब समान होता है समप्रासरिक विलयन कहलाता है। इससे इजी डिफिनीशन कहीं नहीं मिलेगा दोस्त, याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन है, इसी तरह से डिफिनीशन ऑल सब्जेक्ट का मिलेगा, नंबर दिख रहा है, कंटेक्ट कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है कि अनुसंख्यक गुणधर्म क्या है। देखो देखो अनुसंख्यक गुणधर्म जो होता है, ऐसे तो ये चार प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के? चार प्रकार के। लेकिन अनुसंख्यक गुणधर्म की बात पहले करते हैं, इसको कहते किसे हैं देख लेना। अनुसंख्यक गुणधर्म भौतिक यानी कि भौतिकी रसायन की वह गुण है।
क्योंकि आपको अनुसंख्यक गुणधर्म चैप्टर टू जिसका नाम है विलयन सॉल्यूशन का ही पढ़ना है। तो याद रखना अनुसंख्यक गुणधर्म, अनुसंख्यक गुणधर्म विलयनों की वह भौतिक गुण है, क्योंकि विलयन की बात होता है, विलयनों की वह भौतिक गुण है जो एक निश्चित आयतन में, एक फिक्स आयतन में, देखो यह फिक्स आयतन है, आयतन मतलब होता है उसका वॉल्यूम। जैसे कि किसी डिब्बे में हम आ, कितने वस्तुओं को रख सकते हैं उसका आयतन ज्ञात कीजिए, किसी हम आ, पात्र में कितने लिक्विड डाल सकते हैं उसका आयतन, मतलब जिसमें उसमें अट सकता है। अगर कोई हम डिब्बा लेते हैं उसमें कितना अट सकता है सामान, उसका जब वॉल्यूम ज्ञात कर लेंगे आयतन, उसी को आयतन कहते हैं, ठीक है ना। तो याद रखना अनुसंख्यक गुणधर्म विलयनों की वह भौतिक गुण है जो एक निश्चित आयतन में, एक निश्चित आयतन में उपस्थित, एक निश्चित आयतन में उपस्थित विलय की कणों की संख्या पर निर्भर करता है। जिसमें बहुत सारा कण अवेलेबल है, या आयतन में देखना बहुत सारा छोटी छोटी कण है जो आपको यहाँ पे दर्शाया भी गया है। देखो ये छोटी छोटी कण के रूप में, और ये कणों की संख्या पर डिपेंड करता है, कणों की संख्या पर निर्भर करता है, इसकी प्राकृतिक और इसकी संरचना पर डिपेंड नहीं करता कि इसकी आकृति कैसा है, इसकी कौन प्राकृतिक क्या है, मतलब इसका नेचर क्या है, ठोस है, द्रव है, लिक्विड है, उससे कोई डिपेंड नहीं, बस इसकी कणों की संख्या क्या है, बस उसी पर निर्भर करता है अनुसंख्यक गुणधर्म। याद रखना अनुसंख्यक गुणधर्म विलयनों की वह भौतिक गुण है जो निश्चित आयतन में उपस्थित विलय की कणों की संख्या पर निर्भर करती है, अनुसंख्यक गुणधर्म कहलाता है। इसकी प्राकृतिक और इसकी संरचना पर डिपेंड नहीं करता। जैसे देखो इसकी किस प्राकृतिक क्या है, इसकी संरचना आकार क्या है, इससे कोई डिपेंड नहीं करता। तो ये कहता है अनुसंख्यक गुणधर्म कहलाता है। यहाँ तक समझ गए। विलयन के अनुसंख्यक गुण विलय के कणों की प्रकृति और उसकी संरचना पर डिपेंड नहीं करता, निर्भर नहीं करता है, याद रखना नहीं करता है। तो मेरे दोस्त याद रखना डिफिनेशन क्लियर है। अनुसंख्यक गुणधर्म किसी विलयन की वह भौतिक गुण है जो एक निश्चित आयतन में उपस्थित विलय, विलय की कणों की संख्या पर निर्भर करता है। किस पे? विलय की कणों की संख्या पर निर्भर करता है, अनुसंख्यक गुणधर्म कहलाता है। अनुसंख्यक गुणधर्म, अनुसंख्यक गुणधर्म जो होता है विलयन के अनुसंख्यक गुणधर्म विलय के कणों की प्राकृतिक और उसकी संरचना पर डिपेंड नहीं करता। विलय क्या है? अब इसमें एक शब्द उचरा विलय। मेरे दोस्त विलय की बात करें, विलय होता क्या है? जैसे कि हम लोग शरबत बनाते हैं, शरबत बनाने में चीनी और पानी का उपयोग करते हैं, तो वहां पे पानी हो गया विलायक, विलायक जो अधिक मात्रा में है, और चीनी जहां पे विलय होता है, चीनी क्या है? विलय, क्योंकि चीनी आपका कण की तरह होता है छोटा छोटा, और उसमें पानी मिलाते तो पानी की संख्या पर डिपेंड नहीं करेगा, केवल विलय की संख्या पर निर्भर करेगा। और जब दोनों मिल जाएगा चीनी पानी तो बन गया विलयन, जिसको हम शरबत कहते हैं, क्या कहते हैं उसको? घोल कहते हैं, ठीक है। आगे चलिए, अगले क्वेश्चन की बात करें, चालकता क्या है और मोलर चालकता क्या है, ये दोनों डिफिनेशन एक बार पूछेगा। चालकता लग रहा है साहब एकदम उड़ा देगा करंट से, है? करंट मार रहा है। चालकता क्या है और मोलर चालकता क्या है, समझने के प्रयास करना, ठीक है ना। तो याद रखना, चालकता को विद्युत अपघट्य के प्रतिरोध के विलोम के रूप में परिभाषित किया जाता है। विद्युत अपघट्य के जो विद्युत अपघट्य के प्रतिरोध होता है उसके उल्टा, तो याद रखना विद्युत अपघट्य के प्रतिरोध के विलोम, जो प्रतिरोध होता है उसके उल्टा के रूप में हम लोग क्या कहते हैं, चालकता को परिभाषित करते हैं। जिसे हम प्रतिरोध को आर लिखते हैं, आर मतलब प्रतिरोध होता है, इसको उल्टा कर देंगे यानी कि वन अपॉन आर कर देंगे तो हमारा चालकता हो जाएगा, ठीक है। तो वही कहा गया किसी विलयन या सीधे कहे चालकता को, चालकता को विद्युत अपघट्य के प्रतिरोध के विलोम के रूप में परिभाषित किया जाता है, यानी कि चालकता को सी कहते हैं तो सी बराबर क्या होगा, वन अपॉन आर हो जाएगा, वन अपॉन आर. तो इसका मात्रक क्या होगा, एसआई मात्रक की बात करें, मात्रक जो हो जाएगा, क्योंकि आपका प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है तो इसका उल्टा कर दीजिए ओम इनवर्स हो जाएगा, ओम इनवर्स इसका मात्रक हो जाएगा। तो चालकता क्या है, तो चालकता विद्युत अपघट्य के प्रतिरोध के विलोम यानी कि विपरीतार्थक उल्टा के रूप में परिभाषित किया जाता है। तो सी बराबर वन अपॉन आर होता है और इसका एस आई मात्रक ओम इनवर्स होगा, क्योंकि वन अपॉन आर इसलिए क्योंकि उल्टा हो गया आर, आर पहले ऊपर रहता है प्रतिरोध में, चालकता में नीचे आ जाएगा, तो सी बराबर वन अपॉन आर हो जाएगा, इसका मात्रक ओम इनवर्स हो जाएगा। मोलर चालकता क्या समझिए, मोलर चालकता की बात करें, ये देखिए कहता है किसी विलयन की मोलर चालकता उस आयन की चालकता है। किसी भी विलयन, चाहे कोई भी विलयन की बात करिए, किसी विलयन की मोलर चालकता उस आयन की चालकता है। क्या कहा, उस आयन की चालकता है जो एक ग्राम, क्या कहा, एक ग्राम, एक ग्राम मोलर विद्युत अपघट्य को वोल्ट मिलीलीटर में विलय करने से उत्पन्न होता है, मोलर चालकता कहलाता है। इसे हम लोग लेमडा एम द्वारा सूचित करते हैं। फिर से समझना, किसी विलयन की मोलर चालकता उस आयन की चालकता है, उस आयन की चालकता है जो एक ग्राम मोल, एक ग्राम मोल विद्युत अपघट्य को, यानी कि एक ग्राम मोल, एक ग्राम मोल विद्युत अपघट्य को वोल्ट मिलीलीटर में विलय करने से उत्पन्न होता है। यानी कि अगर वो एक वोल्ट मिलीलीटर में अगर एक ग्राम मोल को मिला देंगे और जिससे उत्पन्न विद्युत होगा उसी को हम लोग कहते हैं मोलर चालकता, ठीक है। तो मोलर चालकता को एम द्वारा, लेमडा याद रखना है, बड़का लेमडा है, लेमडा एम द्वारा सूचित किया जाता है, तो कैपिटल लेमडा है, लेमडा बराबर क्या होगा, के वी, ठीक है ना। और तो लेमडा बराबर के एम के गुने एक हजार अपॉन एम, इसका ए साइज मात्रक होता है ओम इनवर्स मीटर स्क्वायर, और यहाँ पे ohm inverse metre square mole inverse इसका ऐसा ही मात्रक होता है मोलर चालकता का। तो याद रखना मैं दोस्त काफी महत्वपूर्ण है। अगले क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है फैराडे के, फैराडे के विद्युत अपघट्य का प्रथम नियम। फैराडे के दो नियम हैं। देखो फैराडे का नियम आपको केमिस्ट्री और फिजिक्स दोनों में पड़ता है, ठीक है ना। तो फैराडे का नियम क्या कहा आपको यहाँ पे फिगर देखकर समझ में आ जाएगा। प्रथम नियम की बात करें, प्रथम नियम क्या कहता है समझना।
इस नियम के अनुसार, किस नियम, फैराडे के प्रथम नियम के अनुसार किसी इलेक्ट्रोड से मुक्त किसी पदार्थों की मात्रा, देखो यह क्या है, विलयन है, विद्युत अपघट्य विलयन है, ठीक है ना। विलयन में क्या डाल दिए हैं, इलेक्ट्रोड के डाल दिए हैं। ये दो गो इलेक्ट्रोड डाला हुआ है, देखो इसमें डाला हुआ है, और देखो इलेक्ट्रोड जब डालते हैं तो देखो इसमें आरी आरी से इलेक्ट्रॉन मुक्त हो रहा है, कुछ पदार्थ मुक्त हो रहा है। यानी कि जब इसमें पदार्थ में जब इलेक्ट्रोड को डाला गया तो इसके इलेक्ट्रोड के चारों तरफ कुछ पदार्थ है, देखो तो वही कहा गया इलेक्ट्रोड से मुक्त, इलेक्ट्रोड से मुक्त मतलब फ्री, मुक्त पदार्थों की मात्रा। क्या कहा गया, जब यह विलयन है, क्या है, विद्युत अपघट्य विलयन है, इस नियम के अनुसार इलेक्ट्रोड से मुक्त किसी पदार्थों की मात्रा, देखो इलेक्ट्रोड जब यह विलयन में, विद्युत अपघट्य के विलयन में इलेक्ट्रोड के डाला गया है तो इलेक्ट्रोड के अगल बगल से मुक्त हो रहा है छोटी छोटी कण, जो आपको नजर आ रहा है छोटी छोटी कण है, देखो इधर भी उधर भी, इसी को कहते हैं इलेक्ट्रोड से मुक्त पदार्थों की मात्रा प्रवाहित विद्युत धारा के समानुपाती होता है। यानी कि जो इसमें विद्युत धारा प्रवाहित करे, क्योंकि इलेक्ट्रोड से विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, क्योंकि बैटरी से जुड़ा हुआ है, देखो बैटरी से, तो बैटरी से जुड़ा हुआ है तो प्रवाहित विद्युत धारा के समानुपाती होता है। आई मीन सिंपल हो जाएगा क्या, M is equal to Z I T. तो यहाँ पे मैं डायरेक्ट डिफिनीशन दे रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे पूरे थ्योरी नहीं पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि आपको डायरेक्ट पूरे थ्योरी एग्जाम में नहीं आता, उसको डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है। एम बराबर जेड आई टी इसका फॉर्मूला हो जाता है, ठीक है ना, एम बराबर जेड आई टी, आई टी, ठीक है ना। तो याद रखें मेरे दोस्त, आप प्रथम नियम क्या है फैराडे का, तो इस नियम के अनुसार इलेक्ट्रोड से मुक्त, इलेक्ट्रोड से मुक्त पदार्थों की मात्रा प्रवाहित विद्युत धारा, इससे जो प्रवाहित विद्युत धारा हो रही है इसी के समानुपाती होता है, ठीक है। आगे चलिए, अगले क्वेश्चन है एंजाइम क्या है। देखिए एंजाइम एक प्रोटीन का भाग होता है, एंजाइम क्या है, प्रोटीन का भाग है, एंजाइम क्या है, एक प्रकार का प्रोटीन का भाग है, ठीक है ना, जो जैव उत्प्रेरक के रूप में कार्य करता है। क्या करता है, जैव उत्प्रेरक के रूप में कार्य करता है और शरीर में पाचन तंत्र की क्रिया में भाग लेता है। और ये एक प्रकार का एंजाइम का गोली है, अगर जिसका अगर शरीर में खाना पाचन नहीं होता है, यही एंजाइम वाला गोलियां लेता है, ठीक है ना, जिसको कहता है कि पचिए नहीं रहा है, ऐसे पकड़ ले रहता पेट, हम्म, तो अब बाथरूम जाना होगा लग रहा है, पच नहीं रहा खाना, तंगा इनो लिया, हई लिया, हई लिया, तंगा नींबू लिया, तंगा जलजीरा लिया, मतलब बहुत सारा। तो याद रखना खाना पचेगा नहीं तो यही एंजाइम वाला गोलियां लेते हैं, ये गोली है जो मेडिसिन पे मिलेगा। तो याद रखना एंजाइम एक प्रोटीन का भाग है जो जैव उत्प्रेरक के रूप में कार्य करता है और हमारे शरीर में पाचन तंत्र के क्रिया में भाग लेता है, एंजाइम कहलाता है। सिंपल तीन पॉइंट याद करो, देखो पॉइंट बाय याद करना है। सबसे पहला एंजाइम एक प्रोटीन का भाग है, पहला पॉइंट। दूसरा का पॉइंट जो जैव उत्प्रेरक के रूप में कार्य करता है, जैव उत्प्रेरक के रूप में कार्य करता है। तीसरा का पॉइंट, तीसरा का पॉइंट क्या है? शरीर के पाचन तंत्र की क्रिया में भाग लेता है, एंजाइम कहलाता है। तो आराम से याद कर सकते हो एंजाइम क्या है। तो एंजाइम एक प्रोटीन का भाग है, एंजाइम एक प्रोटीन का भाग है जो जैव उत्प्रेरक के रूप में कार्य करता है और शरीर के पाचन तंत्र की क्रिया में भाग लेता है। और तीनों को जोड़ना कैसे है, देखो पॉइंट वाइज याद तो हो जाएगा, जोड़ना कैसे है, जोड़ने के लिए जो तथा तो और का प्रयोग करके जोड़ सकते हैं। अब वहां पे किस जगह क्या लगेगा वो तो डिफिनीशन जब बनाओगे तब हो जाएगा। जैसे कि हम इसका तीन पॉइंट है, एंजाइम क्या है, एंजाइम प्रोटीन का भाग है, उसके बाद जैव उत्प्रेरक के रूप में कार्य करता है, शरीर में पाचन तंत्र की क्रिया में भाग लेता है। अब एक साथ जोड़ दीजिए, एंजाइम एक प्रोटीन का भाग है जो जैव उत्प्रेरक के रूप में कार्य करता है, जो हमारे शरीर में पाचन तंत्र की क्रिया में भाग लेता है, एंजाइम कहलाता है। इससे इजी डिफिनीशन। और ये एंजाइम का गोली है जिसको हम पाचन तंत्र का अगर पाचन अगर नहीं हो रहा है कोई भोजन तो इसका उपयोग करके हम पचा सकते हैं भोजन, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है पृष्ठ संक्रिया कारक क्या है। देखो पृष्ठ संक्रिया कारक की बात करते हैं तो कहता है साबुन और अपमार्जक। जैसे साबुन लेते हैं, अपमार्जक लेते हैं तो क्या करते हैं, विलयन के पृष्ठ तनाव घटा देता है। जैसे कि अगर अगर घुलने के तनाव, अगर देखना पर हाथ अगर खरखर कर रहा है, साबुन लीजिएगा तो चिकनाहट आ जाएगा पूरा एकदम, उसके पृष्ठीय तनाव जो होगा खत्म हो जाता है। वही कहता है साबुन और अपमार्जक विलयन का पृष्ठ तनाव घटाता है, ऐसे पदार्थ पृष्ठीय संक्रिया कारक कहलाता है। इतना इजी डिफिनेशन नहीं मिलेगा, सिंपल है। साबुन या अपमार्जक क्या करता है, विलयन की पृष्ठीय तनाव कम कर देता है। सिंपल डिफिनेशन है कि साबुन और अपमार्जक क्या करता है, विलयन के पृष्ठीय तनाव घटाता है या कम कर देता है, कम कर देता है, और ऐसे पदार्थ, ऐसे पदार्थ को पृष्ठीय संक्रिया कारक कहते हैं। तो डिफिनेशन याद हो गया कि साबुन और अपमार्जक विलयन के पृष्ठीय तनाव कम कर देता है। क्या करता है, विलयन के पृष्ठीय तनाव कम कर देता है, कम कर देता है। ऐसे पदार्थ को हम लोग क्या कहते हैं, पृष्ठीय संक्रिया कारक कहते हैं। तो याद रखिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट है, याद रखिए मेरे दोस्त। और प्लीज फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऑल सब्जेक्ट का नोट्स आपको मिल रहा है, लेने के प्रयास करना, नंबर दिख रहा है, कंटेक्ट कर लीजिए, या kkg classes का ऐप डाउनलोड कर लीजिए। यहाँ पे आपको खूब क्वेश्चन पूछ रहे हैं, आपके पास बड़ा बड़ा फिगर है, यह बेसिकली कॉपर पायराइट है। यह क्या है, कॉपर पायराइट है। कॉपर पायराइट आप जाने हैं, कॉपर पायराइट का फिगर है, यह क्यूपेराइट क्या है, आपने कभी देखा भी नहीं होगा, शायद ही देखा होगा। यह क्यूपेराइट है या कॉपर पायराइट है, इसे मैं आपको तीर के माध्यम से दर्शा दिया हूं, ठीक है ना, ताकि आपको नजर आए, ठीक है ना। तो याद रखना कॉपर के दो मुख्य अयस्क का नाम लिखे। देखिए कॉपर के दो मुख्य अयस्क का नाम और उसका सूत्र, तो यहाँ पे तिरहा तरह से क्वेश्चन आएगा, मतलब एक तीर से तीन निशान, एक तीर से एक और निशान बनाए, तीन निशान होगा।
एगो तीर से तीन निशान कैसे होगा? आपसे पहला बात शॉर्ट क्वेश्चन पढ़ रहे हैं, लघुत्तरीय प्रश्न, इसको पहले समझिए, इसमें कैसे पूछेगा। ये क्वेश्चन कहेगा कॉपर के दो मुख्य अयस्क का नाम लिखें, दो मार्क्स, तो दो मुख्य के लिए कॉपर पाइराइट, क्यूपराइट। कॉपर पाइराइट का सूत्र C U F E S two और क्यूपराइट का सी यू टू ओ होता है, ठीक है। तो कॉपर पाइराइट क्यूपराइट का सूत्र हो गया। फिगर आपको सिर्फ समझने के लिए बताए हैं कि आपको पता होना चाहिए कॉपर पाइराइट क्या है, क्यूपराइट क्या है, कितने वस्तु नहीं देखे होती है। कॉपर आपको दिख रहा है, कॉपर की तरह नजर आ रहा है, इससे कॉपर की वस्तुएं बनाई जाती है। तो ये कॉपर पाइराइट है, ये क्यूपराइट है, ठीक है ना। आपको लगेगा पत्थर है भैया, पत्थर नहीं है, अभी क्यूपराइट है, इससे भी कॉपर तैयार होता है, ठीक है, कॉपर पाइराइट क्यूपराइट। तो याद रखना जब ये दोनों लिख दोगे तो आपको दोनों के लिए टू मार्क्स मिल जाएगा। ऑब्जेक्टिव में कैसे पूछेगा, कहेगा कॉपर के मुख्य अयस्क कौन है, चार गो ऑप्शन देगा, तो वहां पे ऑप्शन में कॉपर पाइराइट होगा, कॉपर पाइराइट आंसर। कभी कभी आपको इस तरह से पूछेगा कॉपर पाइराइट का सूत्र क्या होता है, तो C U F E S two होता है, ठीक है। लॉन्ग क्वेश्चन में कैसे पूछेगा, तो कहेगा कॉपर, कॉपर का दो मुख्य अयस्क का नाम लिखिए, दो नंबर, उसका निष्कर्षण का सिद्धांत लिखे तीन नंबर। तो पहले दो लिखिएगा, उसके बाद है ना कम से कम ऐसे दो नंबर उठा सकते हैं ना, इसका निष्कर्षण लिखिएगा तो तीन नंबर देगा, पांच नंबर हो गया, ठीक है ना। और निष्कर्षण आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में पढ़ाया भी है। अगले क्वेश्चन देखो, खनिज एवं अयस्क क्या है। देखो खनिज की बात करें, तांबा, पीतल, कांसा, संगमरमर, यहाँ पे शिलाजीत, बहुत सारा, ठीक है ना, फिटकिरी, कोयला, गंधक, ये सब क्या हमारा खनिज है, जो हमारे पृथ्वी को खून के जो तत्व को प्राप्त की जाती है खनिज कहलाता है। यानी कि पृथ्वी के खनन से जो वस्तु प्राप्त होती है, अगर पृथ्वी ऐसे ना कि मिट्टी प्राप्त कर लो, नहीं, मिट्टी के अंदर जो भी वस्तु प्राप्त, कोयला की बात करें, चांदी की बात करें, तांबा की बात कर ले, चाहे जो भी वस्तु जो पृथ्वी के खनन से प्राप्त होता है खनिज कहलाता है। लेकिन वह तत्व शुद्ध नहीं होता है, वह तत्व शुद्ध नहीं होता। जैसे तेल की बात कर ले, पेट्रोलियम की बात कर ले, खनिज है, लेकिन वह शुद्ध नहीं होता है। और शुद्धिकरण जब करेंगे, अगर शुद्धिकरण करने में जो कम खर्च होगा उसको अयस्क कहेंगे। समझ में नहीं आया? फिर समझिए, जैसे कि पृथ्वी के खनन से दो वस्तु प्राप्त होता है, दो ने जो वस्तु पृथ्वी के खून करके जो वस्तु को प्राप्त करेंगे, जो पदार्थ या खनिज को प्राप्त करेंगे उसके खनिज कहेंगे। जैसे कि आपके एग्जाम्पल के तौर पे बहुत सारा है, तांबा, पीतल, कांसा, संगमरमर, शिलाजीत, फिटकिरी, कोयला, गंधक और यहाँ पे मिट्टी। मिट्टी मतलब मुला, मुल्तानी मिट्टी, मिट्टी नहीं मुल्तानी मिट्टी, क्योंकि मिट्टी का वैल्यू नहीं होता है, लेकिन मुल्तानी मिट्टी का वैल्यू है। मुल्तानी मिट्टी जो होता है हमारे लिए एक पिकाता है, देखना एकदम चभरले रहेगी, अगर मुल्तानी मिट्टी लगा ले तो लगेगा भूते घर में आ गया, ठीक है। तो मुल्तानी मिट्टी, ये सब क्या है, खनिज है, लेकिन ये शुद्ध नहीं होता है, शुद्ध नहीं होता है। तो देखिए पहले समझिए, धातु युक्त वह पदार्थ जो पृथ्वी के खनन से प्राप्त होता है खनिज कहलाता है। लो बात वही ना है, यानी कि पृथ्वी के खून से जो पदार्थ को प्राप्त करते हैं उसे खनिज कहते हैं, जैसे कि कोयला, पेट्रोल, ये सब बहुत प्रकार के आप एग्जाम्पल में ऐसे फिगर में देख रहे हैं, ठीक है। अब अयस्क क्या है? जब आप खनिज को निकाल लिए, जब खनिज को निकाल लिए तो शुद्ध तो नहीं है, वो बहुत सारा शुद्धि के रूप में, तो उसको क्या करते हैं हम लोग, छांटते हैं। जैसे कि आप लोग देखे होइएगा धान आता है, धान जब पिटाता है तो वो शुद्ध नहीं होता है, उसको शुद्ध न करने के लिए ओसौनी करना पड़ता है, ओसौनी करने के बाद उसको उसीनना पड़ता है, उसीन कर फिर उसको सुखाना पड़ता है, फिर उसको चावल कुटवाना पड़ता है मशीन वाला आसी के पास। जब चावल कुटा जाएगा तो चावल कुटाने के बाद क्या करना पड़ता है, तो तभी शुद्ध नहीं रहता, तब डगरा से फटका जाता है, तब उसमें से भूसा उसा निकल जाता है, फिर उसको चुना जाता है, तब उसको चावल बनाया जाता है। कितना प्रोसेस। उसी प्रकार से खनिज तो प्राप्त हो गया तो उसको क्या कहेंगे, अयस्क क्या है, तो वह वह खनिज जिससे धातु का निष्कर्षण, वह खनिज जिससे धातु का निष्कर्षण आसानी से एवं कम खर्च में हो जाए, उसे हम लोग अयस्क कहेंगे। क्या कहेंगे? यानी कि वह खनिज जिससे धातु का निष्कर्षण का निष्कर्षण आसानी से एवं कम खर्च में हो जाए, उसे हम लोग कहेंगे खनिज अयस्क कहेंगे। और याद रखना, नोट में एक चीज याद रखना, यह हमारा अयस्क है, यह हमारा अयस्क शुद्ध है, शुद्ध है बेसिकली इसको निष्कर्षित करके निकाला गया है, शुद्ध है। और याद रखना सभी अयस्क क्या होता है, खनिज होता है, लेकिन सभी खनिज अयस्क नहीं होता, याद रखना। याद रखना सिंपल बात है, एक चीज ध्यान रखना क्या है, अयस्क, यहाँ पे नोट, सभी अयस्क खनिज होता है, सभी अयस्क खनिज होता है, जबकि सभी खनिज अयस्क नहीं होता। यह आपको 20 के 2020 के एग्जाम में पूछा गया है ऑब्जेक्टिव में, तो यह भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, आप पे क्लोरीन की इलेक्ट्रॉन बंधुता फ्लोरीन से अधिक होता है क्यों? क्लोरीन का इलेक्ट्रॉन बंधुता जो होता है फ्लोरीन से अधिक क्यों होता है, समझिए। देखिए क्लोरीन का इलेक्ट्रॉन बंधुता फ्लोरीन से अधिक होता है क्योंकि, देखो जब कारण संबंधित प्रश्न है, जब क्यों वाला प्रश्न है कारण संबंधित, तो आप क्या करोगे, डिफिनेशन लिखने के लिए सबसे पहले क्वेश्चन लिखो कि यहाँ पे क्लोरीन की इलेक्ट्रॉन बंधुता फ्लोरीन से अधिक होता है क्योंकि, डिफिनेशन में देखो लिखा हुआ यहाँ पे क्लोरीन की इलेक्ट्रॉन बंधुता फ्लोरीन से अधिक होता है क्योंकि, यहाँ तक आपको क्वेश्चन, यानी कि एक लाइन आप क्वेश्चन उतारिए, बस एक लाइन का डिफिनेशन, इसलिए कारण संबंधित प्रश्न का जवाब देना बहुत इजी हो जाता है। तो क्या लिखोगे, पहले क्वेश्चनवा उतार दीजिए यहाँ तक, यहाँ तक होगा क्योंकि, ठीक है ना। अब देखिए, क्योंकि फ्लोरीन की परमाणु त्रिज्या बहुत छोटा होता है, फ्लोरीन की परमाणु त्रिज्या बहुत छोटा होता है और इलेक्ट्रॉन घनत्व अधिक होता है। बस सिंपल बात है कि जो फ्लोरीन, क्लोरीन की इलेक्ट्रॉन बंधुता फ्लोरीन से अधिक क्यों होता है, जो फ्लोरीन होता है उससे क्लोरीन का इलेक्ट्रॉन बंधुता अधिक क्यों होता है, तो सिंपल क्योंकि फ्लोरीन का परमाणु त्रिज्या बहुत छोटा होता है, फ्लोरीन का परमाणु त्रिज्या जो होता है छोटा होगा, यह त्रिज्या जो है इसका छोटा होगा, समझ रहे हैं? परमाणु त्रिज्या मतलब यह त्रिज्या होगा, ये छोटा होगा फ्लोरीन। अगर ये आपका आप फ्लोरीन है तो ये आपका क्लोरीन हो जाएगा और क्लोरीन का बड़ा होगा।
ठीक है ना। तो याद रखना फ्लोरीन का परमाणु त्रिज्या छोटा होता है इसलिए आकार छोटा हो जाएगा, और फ्लोरीन का परमाणु त्रिज्या अधिक होता है इसलिए आकार बड़ा हो जाएगा, ठीक है। तो ये कहा फ्लोरीन की, हाँ फ्लोरीन लिखा हुआ एफ मतलब फ्लोरीन होता है, फ्लोरीन की परमाणु त्रिज्या बहुत छोटा होता है और इलेक्ट्रॉन घनत्व अधिक होता है, और इस पर इलेक्ट्रॉन का घनत्व बहुत ज्यादा होता है, ठीक है ना, बहुत ज्यादा होता है, इसलिए यह ऑक्सीकारक पदार्थ हो जाता है। और यह क्या होता है, इस पर कम होता है इसलिए इसका बंधुता अधिक होता है। तो डिफिनीशन में कोई दिक्कत तो है नहीं। अगले क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन है हैलोजन तत्व प्रबल ऑक्सीकारक होता है, क्यों, फिर क्यों आ गया? देखो हैलोजन क्या है, हैलोजन वो वाला घर में हैलोजन नहीं जो हैलोजन आप घर में बांटते हो, अगल बगल में जल रहा है, ऊपर जल रहा है, वो हैलोजन की बात नहीं कर रहे हैं। हैलोजन जो होता है, हैलोजन के चार सदस्य होता है, कौन कौन, क्लोराइड, फ्लोराइड जिसको क्लोरीन कहते हैं, फ्लोरीन कहते हैं, ब्रोमीन या ब्रोमाइड या आयोडाइड, ये चार वो सदस्य क्या है आपका हैलोजन का सदस्य है। तो हैलोजन जो होता है आपका ऑक्सीकारक पदार्थ क्यों होता है, चलिए समझते हैं। देखिए हैलोजन तत्व प्रबल ऑक्सीकारक होता है क्योंकि देखो सेम टू क्वेश्चन में उतार दिए, क्या है हैलोजन का प्रबल ऑक्सीकारक होता है क्योंकि, तो देखो हैलोजन तत्व प्रबल ऑक्सीकारक होता है क्योंकि, सेम क्वेश्चन है, क्वेश्चन और आंसर में सेम आ गया, इतना तक सेम। उसके बाद देखो लिखेंगे क्या, इलेक्ट्रॉन ग्रहण, इलेक्ट्रॉन ग्रहण के ग्रहण करने की उच्च प्रवृत्ति के कारण ये प्रबल ऑक्सीकारक एवं क्या होता है, ऑक्सीकारक, ऑक्सीकारक अभिकर्मक होता है। तो याद रखना सिंपल बात है, डिफिनीशन में कुछ है नहीं, सिंपल लिखेंगे हैलोजन तत्व, हैलोजन तत्व प्रबल ऑक्सीकारक होता है क्योंकि, क्योंकि क्या लिखेंगे, क्योंकि इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की उच्च प्रवृत्ति होता है, इसीलिए या प्रवृत्ति होने की वजह से प्रबल ऑक्सीकारक एवं प्रबल अभिकर्मक होता है। डिफिनीशन में कुछ नहीं है, क्योंकि जो आपका हैलोजन का तत्व है वो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करने का काफी उसमें मतलब किसी से छीनने के रीति होता है, जैसे कि नेता लोग क्या होता है गरीबों से छीन लेता है, तो उसी प्रकार से इलेक्ट्रॉन जो होता है, जो आपका हैलोजन का जो सदस्य है वो किसी से इलेक्ट्रॉन को छीनने का प्रवृत्ति काफी उच्च होता है उसके पास, इसलिए प्रबल ऑक्सीकारक है। हैलोजन प्रबल ऑक्सीकारक है क्योंकि इलेक्ट्रॉन ग्रहण मतलब छीनना, ग्रहण करना मतलब छीन लेना, ग्रहण करने की उच्च प्रवृत्ति होने के कारण उच्च प्रवृत्ति होता है, इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करने की उच्च प्रवृत्ति के कारण यह प्रबल ऑक्सीकारक या प्रबल आपका क्या होता है, या ऑक्सीकारक अभिकर्मक कहलाता है। इससे इजी डिफिनेशन नहीं मिलेगा दोस्त। अगले क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि यहाँ पे इंटर हैलोजन से आप क्या समझते हैं, हैलोजन, लेकिन इंटर हैलोजन की बात किया गया। मेरे दोस्त आपको समझ में आ रहा होगा तो एक बार चैनलवा का थोड़ा सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्या दिक्कत है, सीधा समझ में गर्लफ्रेंड का नट्टी है दबा देना है।
जो आपको छोड़ के गई है उसका नट्टी समझ के दबा लीजिए, और जो लड़की लोग है, उस जो बॉयफ्रेंड है जो धोखा दिया है उसका नट्टी समझ के दबा दो, सिंपल बात है, ठीक है। चाहे जो पीछे पड़ा है ना उसका नट्टी समझ के दबा देना है चैनल को, सब्सक्राइब को, ठीक है ना। तो याद रखें इंटर हाइलोजन क्या, दो शब्द मिला है, इंटर हाइलोजन क्या है समझना, ठीक है ना। आप क्या समझते हैं, दो उदाहरण दे देखिए। इंटर हाइलोजन यौगिक, इंटर हाइलोजन यौगिक जो है, यौगिक हाइलोजन परस्पर क्रिया करके अनेक सहसंयोजी यौगिक बनाते हैं, जिसे हम इंटर हाइलोजन यौगिक कहते हैं। जैसे कि यहाँ पे C L E, C L F three आदि। देखो मेरे दोस्त, जैसे कि हाइलोजन है, हाइलोजन के अगर अभिक्रिया करेंगे तो बहुत सारा तत्व बनेगा। वही कहा गया इंटर हाइलोजन यौगिक, इंटर हाइलोजन यौगिक हाइलोजन परस्पर क्रिया कर अनेक सहसंयोजी यौगिक बनाते हैं। यानी कि इंटर हाइलोजन यौगिक जो होता है वो अभिक्रिया कर संयोग करके अनेक प्रकार के, यानी कि अनेक सहसंयोजी यौगिक बनाते हैं, बहुत सारे सहसंयोजी यौगिक बनाते हैं जिसे हम इंटर हाइलोजन यौगिक कहते हैं, जैसे कि C L E, C L F two आदि। ये हमारे इंटर हाइलोजन यौगिक है। और मेरा मित्र यातना तो हमको इतना आशा है कि आप ये सब क्वेश्चन में कहीं पढ़ लेना होइएगा। और यह बोर्ड सोचता है, यह बोर्ड ने जारी किया, हमने बोर्ड जारी किया। और बोर्ड का लेवल क्या है आप खुद देख सकते हो। बोर्ड कहाँ तक सोचता है, कभी पढ़े होगा इंटर हाइलोजन यौगिक क्या है, है? क्लोरीन का को ऑक्सीकारक क्यों होता है, मतलब आप बताओ तो हाइलोजन और ऑक्सीकारक क्यों होता है, है कि क्लोरीन का बंधुता फ्लोराइड से अधिक क्यों होता है, कभी पढ़े नहीं। इसीलिए हमारे यहाँ 90% बच्चा क्यों कर पाता है, इसका रीजन यही है कि आपको हम बोर्ड जहां तक सोचता है वहां तक हम सोच के लाते हैं क्वेश्चन, ठीक है ना, वहां तक या उसके द्वारा भी सोचा गया क्वेश्चन लाते हैं। क्या है कि उससे पिछला सोचा क्या था उसको भी लाते हैं कि पिछले बार में क्या सोचा था, उस सब के ऑब्जर्व करके लाते हैं, ठीक है ना। तो ध्यान रखिएगा इस चीज को। अगले क्वेश्चन है कि एफ यहाँ पे एक्स ई एफ टू, देखो एक्स क्या है, एक्सी आपका होता है एक प्रकार का अक्रिय गैस, ठीक है ना, अक्रिय जैसे नियॉन आपका हीलियम, आर्गन, नियॉन, हेक्सॉन, इसको हेक्सॉन कहते हैं, रेडॉन, ये सब क्या अक्रिय गैस है। लेकिन हेक्सॉन क्या होता है, बहुत सारे यौगिक बनाता है। हेक्सॉन क्या है, हेक्सॉन भी अक्रिय गैस है, लेकिन ये बहुत सारे यौगिक बनाता है। तो हेक्सॉन एफ टू की संरचना का उल्लेख करें, इसकी संरचना का उल्लेख करना है। चलो संरचना समझाते हैं। देखो XC F two, XC F two का प्रसंकरण संरचना में आपको यहाँ पे एस पी थ्री डी इसकी यहाँ पे संकृति अवस्था है, मतलब संक्रमण अवस्था है, जैसे होता है ना हाइब्रिडाइजेशन। याद रखना एक्सी एफ टू का संक्रमण अवस्था क्या है, एस पी थ्री डी आकृति अवस्था में होता है, ठीक है ना। इसकी जब अवस्था याद करेंगे तो क्या होगा, S P three D two. Simple है, एक्सी एफ टू की संरचना में S P three D, S P three D यहाँ पे संकृत या संकरण अवस्था में होता है, इसलिए इसकी, इसलिए इसकी संरचना में क्या है, इसलिए इसकी संरचना त्रिभुजीय, त्रिभुजीय द्विपरामिडी होना चाहिए। समझना, XeF2, XeF2 की संरचना में sp3d, sp3d संक्रमण अवस्था है, इसलिए इसकी आकार, इसकी संरचना क्या होना चाहिए, त्रिभुजीय द्विपरामिडी होना चाहिए। मतलब प्रसंकरण के अनुसार इसका जो संरचना होना चाहिए क्या त्रिभुजीय द्विपैरामिडी होना चाहिए, लेकिन तीन एकांकी इलेक्ट्रॉन होने की वजह से, क्या तीन इलेक्ट्रॉन एकांकी इलेक्ट्रॉन होने की वजह से या उपस्थित होने के कारण क्या हो जाता है, एक मिनट मेरे दोस्त, ठीक है, और तीन इलेक्ट्रॉन जो एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म होने की उपस्थिति के कारण क्या होता है, XeF2 की संरचना रेखीय हो जाता है। अब फिर से समझना, यानी कि XeF2, XeF2 की संरचना में, संरचना में क्या होता है, sp3d संक्रमण अवस्था है, संक्रमण अवस्था होने की वजह से इसकी संरचना त्रिभुजीय द्विपरामिडी होना चाहिए, लेकिन इसमें तीन अयुग्मित इलेक्ट्रॉन, तीन एकांकी, सॉरी, तीन एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म होने की वजह से इसकी आकृति रेखीय हो जाता है, ठीक है। तो तीन इलेक्ट्रॉन जो एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म है, देखो यहाँ पे तीन इलेक्ट्रॉन आया एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म है, इसकी वजह से क्या हो गया, इसकी संरचना रेखीय हो जाता है, सीधा हो जाता है, ठीक है ना, रेखीय हो जाता है। तो लेकिन इसकी संरचना ऐसी रियलिटी में अगर हम प्रसंकरण की बात करें sp3d की वजह से इसकी संरचना त्रिभुजीय द्विपरामिडी होना चाहिए, लेकिन इसमें तीन एकांकी इलेक्ट्रॉन होने की वजह से क्या हो रहा है, बेसिकली इसकी संरचना जो हो रहा है रेखीय हो जा रहा है। तो इसमें डिफिनीशन में किसी को दिक्कत नहीं होना चाहिए, क्या कि इससे इजी डिफिनीशन कहीं नहीं मिलेगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, और सबका पीडीएफ रेडी है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर का लेने के प्रयास करना। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, एफ ब्लॉक के तत्व क्या है। देखो एफ ब्लॉक के तत्व बहुत सारा होता है, यहाँ पे लिथियम होता है, फिर यहाँ पे क्रोमियम होता है, प्लेटिनम होता है, बहुत सारा आपका एफ ब्लॉक के तत्व। यह पूरा आपको नीचे दिख रहा है एफ ब्लॉक का लेंथेनाइट और एक्टेनाइट दो होता है, फोर एफ और फाइव एफ। लेंथेनाइट तत्व होता है फोर एफ होता है और एक्टेनाइट जो होता है फाइव एफ होता है। दो तत्व आपको नीचे जो दिख रहा है कलर में, ये आपका क्या है लेंथेनाइट, और नीचे दिख रहा है आपको एक्टेनाइट। यह पूरे प्रायोगिक टेबल में आपने देखे होगा, जो नीचे में आपको लेंथेनाइट होता है फिर एक्टेनाइट होता है, दो तत्व होते हैं और दोनों श्रेणी फोर एफ श्रेणी कहलाता है। दोनों श्रेणी क्या कहलाता है, फोर एफ श्रेणी कहलाता है, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। हम्म, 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 हम्म। चलिए, तो फोर एफ श्रेणी कहलाता है। अब देखते हैं बेसिकली आपको एफ ब्लॉक के तत्व क्या है, ए ब्लॉक तत्व है क्या, एक का नाम देखिए, इसमें से एक किसी एक का नाम बताइए, एक दो का नाम। तो चलिए याद रखना, ए ब्लॉक के तत्व, ए ब्लॉक के तत्व संख्या संतावन से इकहत्तर तक और नवासी से 103 को उनके इलेक्ट्रॉन विन्यास के कारण आवर्त सारणी में उनके स्थान, स्थान के कारण अंतराकाशी या आंतरिक संक्रमण तत्व कहा जाता है। फिर समझना, ए ब्लॉक के तत्व कौन कौन है? तो याद रखना संतावन से इकहत्तर। ए ब्लॉक तत्व क्या है? संतावन, यानी कि परमाणु संख्या संतावन से इकहत्तर तक के तत्व और नवासी से 103 तत्व के तत्व क्या है? उसके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के कारण आवर्त सारणी में, आवर्त सारणी में उनके स्थान के कारण, उनके स्थान के कारण क्या कहते हैं? आंतरिक संक्रमण तत्व कहा जाता है, आंतरिक संक्रमण तत्व कहलाता है। और ए ब्लॉक के तत्व दो प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के, जिसे हम लेंथेनाइट और एक्टिनाइट का बांटा गया है, लेंथेनाइट और एक्टिनाइट। लेकिन जो आपका जो सिंपल है, ए ब्लॉक तत्व क्या है? ए ब्लॉक तत्व संतावन से इकहत्तर और नवासी से एक सौ तीन के तत्व तत्व को ए ब्लॉक तत्व कहा जाता है, जिसे हम लोग आंतरिक संक्रमण तत्व भी कहते हैं, आंतरिक संक्रमण तत्व कहते हैं। ए ब्लॉक के तत्वों को दो भागों में बांटा गया है, लेंथेनाइट और एक्टिनाइट। इस प्रकार से डिफिनीशन लिख सकते हैं। फिर से लिखिए, फिर से समझिए। देखो डिफिनीशन जितना बार हमसे कहोगे उतना आसान बनेगा, ठीक है ना। जैसे यह हम बनाए तो उसमें इस समय आ गया। अभी देखो हम ऐसे कहेंगे ए ब्लॉक के तत्व संतावन से इकहत्तर और नवासी से, लेकिन नवासी से 103 के तत्वों को संक्रमण एफ ब्लॉक के तत्व कहेंगे, ए ब्लॉक के तत्व कहेंगे। ए ब्लॉक के तत्वों को आंतरिक संक्रमण तत्व कहा जाता है। ए ब्लॉक के तत्व दो प्रकार के होते हैं, लेंथेनाइट जिसको फोर एफ श्रेणी कहते हैं और एफ एक्टिनाइट जिसको फाइव एफ श्रेणी कहते हैं। फोर एफ मतलब फोर एफ श्रेणी कहते हैं और एक्टिनाइट को फाइव एफ श्रेणी कहते हैं। तो यह डिफिनीशन आराम से बन जाएगा। चाहो तो ये सेम डिफिनीशन लिखो या हम बोल रहे हैं उसको लिखो, बात तो ये सेम है। और आपको याद रखना यह आपका लेंथेनाइट तत्व है जो आपको नजर आ रहा है और नीचे वाला एक्टिनाइट तत्व है जो आपको नीचे नजर आ रहा है, ठीक है ना। और यही इसके लिए क्या है आपका ए ब्लॉक के तत्व होते हैं, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन है कि कॉपर यानी कि कॉपर वन यानी कि कॉपर, कॉपर प्लस वन, ठीक है, और copper plus two, copper plus two, copper plus one क्या है? कॉपर प्लस वन प्रतिचुंबकीय है, यानी कि कॉपर प्लस वन क्या है? प्रतिचुंबकीय। लेकिन कॉपर प्लस टू क्या है? अनुचुंबकीय क्यों है? देखो मैं दोस्त याद रखना, प्रतिचुंबकीय तभी संभव है जिसके उसका इलेक्ट्रॉनिक युग्मन हो, मतलब उसमें क्या हो, अपने आप में पेयर हो, पेयर मतलब एक साथ हो। जैसे कि देखो अगर हम कॉपर प्लस का ज्ञात करेंगे, कॉपर प्लस वन का अगर हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास ज्ञात करेंगे तो आर्गन प्लस थ्री टेन होगा। कैसे देखो आपको बताते हैं। अगर हम कॉपर का लिखेंगे तो कॉपर का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है आर्गन अठारह, आर्गन अठारह, ठीक है, उसके बाद होता है थ्री डी टेन और फोर एस क्या होता है, फोर एस वन होता है, फोर एस वन होता है। यह होता है कॉपर, यही इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है। जैसे इसमें प्लस वन डालेंगे, आप समझना यहाँ पे आपको समझ में आना शुरू हो जाएगा। तो कॉपर प्लस वन डालेंगे तो वन डालेंगे यानी कि एक इलेक्ट्रॉन कम हो रहा है, यानी कि इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनेगा argon, argon three D ten बनेगा। फोर एस वन गायब हो जाएगा क्योंकि वन इलेक्ट्रॉन तो इस पर से गायब हो रहा है, क्योंकि प्लस होने की मतलब गायब हो गया, तो यहाँ पे थ्री डी टेन हो गया। तो लास्ट में क्या हो रहा है, लास्ट में थ्री डी यानी कि डी ऑर्बिटल में कितने इलेक्ट्रॉन हो रहे हैं, आपको डी ऑर्बिटल में कितने इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं, पांच, दस इलेक्ट्रॉन। तो देखो एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, तीन इलेक्ट्रॉन, चार इलेक्ट्रॉन, पाँच इलेक्ट्रॉन, छह इलेक्ट्रॉन, सात इलेक्ट्रॉन, आठ इलेक्ट्रॉन, नौ इलेक्ट्रॉन, दस इलेक्ट्रॉन। तो क्या यह पेयर है कि नॉन पेयर है? यानी कि सभी खंडों में अपने आप में जोड़ा है। जोड़ा होने की वजह से क्या होगा, यह प्रतिचुंबकीय, इसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है, इसको युग्मित कहेंगे। युग्मित इलेक्ट्रॉन जो होता है वो हमारा प्रतिचुंबकीय, इसीलिए C U plus one, C U plus one क्या होता है, प्रतिचुंबकीय होता है। तो यहाँ पर लिखा हुआ सी यू प्लस क्या इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या थ्री डी टेन है, थ्री टेन है। लेकिन अब अगर यही अगर सी यू प्लस टू कहेंगे, देखो यहाँ पे जैसे सी यू प्लस टू ज्ञात करेंगे, प्लस टू, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या आएगा, आर्गन अठारह, ठीक है, थ्री डी, देखो थ्री डी नाइन बनेगा क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन कम हो रहा है, इस पर दो इलेक्ट्रॉन चार्ज, इसलिए दो इलेक्ट्रॉन कम होगा, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन तो इस से क्या हटा देंगे, चलो ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन तो इस पर से हटेगा ना, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा थ्री डी नाइन। अब डी ऑर्बिटल में कितने इलेक्ट्रॉन है, नौ इलेक्ट्रॉन है। अगर इसको भरने का प्रयास करेंगे तो इस तरह से भरेगा, देखो एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, तीन इलेक्ट्रॉन, चार इलेक्ट्रॉन, पांच, छह, सात, आठ, नौ, फिर भी लास्ट ऑर्बिटल अगला सिंगल रह गया, जिसको हम नॉन पेयर कहेंगे, यानी कि अयुग्मित इलेक्ट्रॉन। और जो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होता है वह क्या होता है, अनुचुंबकीय होता है। इसीलिए सी यू प्लस टू क्या अनुचुंबकीय है, ठीक है, अनुचुंबकीय। अब इसको थोड़ा सा हम तो आपको समझा तो दिए, लेकिन अब डिफिनेशन में लिखिए तो क्या लिखेंगे, देखिए यहाँ पे, तो सी यू प्लस वन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आपका आर्गन थ्री डी टेन होता है और सी यू प्लस टू का argon plus three D nine होता है। अब चलिए, दिए गए इलेक्ट्रॉनिक विन्यास से स्पष्ट होता है कि C U plus, C U plus में थ्री डी, थ्री डी उपकक्षक पूर्ण है, मतलब अपने आप में पूर्ण भरा हुआ है, पूर्ण है, अर्थात इस सभी, ये सभी इलेक्ट्रॉन युग्मित है, युग्मित मतलब पेयर है, युग्मित है, जबकि सी यू प्लस टू में अयुग्मित है, सी यू प्लस टू में अयुग्मित है, इसीलिए सी यू प्लस टू का अनुचुंबकीय तथा सी यू प्लस का प्रतिचुंबकीय। सिंपल है, है कुछ नहीं, फिर से समझिए, जिसमें इलेक्ट्रॉन किसी ऑर्बिटल में पूर्ण रूप से भरा होता है, आई मीन युग्मित होता है, यानी कि पेयर होता है, उसे हम लोग क्या कहेंगे, उसे हम प्रतिचुंबकीय कहेंगे। और जिसमें अयुग्मित, जिसको नॉन पेयर कहते हैं, जैसे सी यू प्लस टू में देखो एक इलेक्ट्रॉन खाली है इसमें, इस ऑर्बिटल पूरा भरा नहीं है, एक ऑर्बिटल, एक ऑर्बिटल खाली, एक एक इलेक्ट्रॉन है ना, यानी कि नॉन पेयर है, सिंगल है। नॉन पेयर होने की वजह से जो अयुग्मित कहते हैं, अयुग्मित है, सी यू प्लस टू में क्या है, अयुग्मित है, इसीलिए सी यू प्लस टू अनुचुंबकीय और सी यू प्लस वन क्या है, प्रतिचुंबकीय। तो यह चीज समझ में आएगा, किसी को दिक्कत दिक्कत है बेझिझक आप पूछ सकते हो। अगले क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन निम्नलिखित का उपायक नेम आईयूपीएसी नेम लिखे। उपायक नेम कैसे लिखा जाता है, देखो यहाँ पे C O N H three five, N H three का होल फाइव, एन एच थ्री मतलब होता है amine, whole five C L C L two. देखो अगर हम आपको इलेक्ट्रॉन, इसका जब नामकरण करना है, नामकरण कैसे होता है सीखो। नामकरण करने के लिए सबसे पहले हम लोग क्या लिखते हैं, सबसे पहले इसमें लिगेंड का नाम लिखेंगे। तो लिगेंड में सबसे पहले यहाँ पे लिखेंगे एमीन। तो क्या एमीन कितना है, पांच है, तो याद रखना पांच, तो याद रखना पेंटा एमाइन, पेंटा एमाइन, उसके बाद यहाँ पे क्लोराइड है, तो यहाँ क्लोरो लिखेंगे क्योंकि लिगेंड के रूप में, तो क्लोरो। उसके बाद यहाँ पे धातु का नाम लिखेंगे जिसको कोबाल्ट है तो कोबाल्ट। और इसका जब हम क्या करते हैं, इसका जब हम यहाँ क्या ऑक्सीकरण नंबर ज्ञात करेंगे तो कोबाल्ट एक्स मानेंगे, कोबाल्ट को ज्ञात करना प्लस यहाँ पे एमीन पर चार्ज जीरो होता है तो जीरो गुने फाइव प्लस यहाँ पे क्लोरीन या कोलाइन पर चार्ज माइनस वन होता है, माइनस वन गुने वन क्योंकि कोलिन एक है, इक्वल टू। अब देखो सी एल प्लस टू है तो सी एल प्लस टू इधर आएगा, या अगर अंदर लिखना है तो अंदर लिखोगे तो फिर प्लस क्या होगा, माइनस वन गुने टू, ठीक है, इक्वल टू जीरो। एक्स का वैल्यू फाइंड करेंगे तो minus one minus two equal to zero, x minus three equal to zero, x का वैल्यू ज्ञात करेंगे थ्री आया, यानी कि इसकी ऑक्सीकरण अवस्था क्या है थ्री। तो देखो यहाँ पे पेंटा एमाइड क्लोरो, पेंटा एमाइड इसलिए क्योंकि एमीन पांच है, देखो एमीन पांच है, क्लोराइड सिंगल है, तो penta amide, penta amide chloride chloro, क्योंकि क्लोराइड नहीं लिखेंगे क्लोरो लिखेंगे क्योंकि यहाँ पे लिगेंड के रूप में है, और जैसे लिगेंड से बाहर निकलेगा तो क्लोराइड लिखेंगे। देखो जैसे यहाँ पे लिगेंड के बाहर ये ब्रैकेट के बाहर है तो यहाँ क्लोराइड लिखे हैं, लेकिन जब ब्रैकेट के अंदर है तो इसको क्लोरो लिखेंगे, ब्रैकेट के बाहर जब इधर रहे चाहे इधर रहे तो उसको क्लोराइडो लिखेंगे। तो याद रखना पेंटा एमाइड क्लोरो और इसका सीओ का मतलब कोबाल्ट थ्री, क्योंकि इसका ऑक्सीजन अवस्था थ्री आया और जो बाद में है उसको क्लोराइडो लिखेंगे, काम खत्म। फिर भी आपको समझ में ना आया होगा, मुझे इतना पता है, क्योंकि अगर इसको पढ़े होंगे तो समझ में आएगा, नहीं नहीं आ सकता, क्योंकि इसमें लिगेंड पता होना चाहिए। जैसे देखो यह आपका क्या है, सबसे पहले अगर बाय द ब्रैकेट के पहले अगर कोई तत्व आ जाता है तो पहले उसको लिख देते हैं। जैसे यहाँ पे क्या है पोटेशियम, तो क्या लिखेंगे पोटेशियम, पोटेशियम लिख के खत्म कीजिए। अब ब्रैकेट के अंदर चलेंगे तो ब्रैकेट के अंदर में सबसे पहला नाम लिगेंड का लिखाता है, यानी कि लिगेंड आपका सी टू ओ फोर है। सी टू ओ फोर को क्या कहते हैं हम लोग, और एक और चीज सी टू ओ फोर है वो कितने थ्री है, पहले थ्री के लिए हम लगाते हैं ट्राई, तो ट्राई यहाँ पे ट्राई, ट्राई ऑक्साइलेटो, ऑक्साइलेटो सी टू ओ फोर को ऑक्साइलेटो कहते हैं, तो ट्राई ऑक्साइलेटो इसका लिए ऑक्साइलेटो, देखो ऑक्साइलेटो ट्राई ऑक्साइलेटो, और यहाँ पे सी आर है, सी आर को क्या क्रोम, क्रोमेट कहते हैं, क्रोमियम है, तो क्रोमेट और थ्री, क्योंकि इसका फिर हम इलेक्ट्रॉनिक ज्ञात करेंगे थ्री आएगा, क्योंकि पोटेशियम है, पोटेशियम पर चार्ज वन होता है, वन गुने थ्री प्लस एक्स, एक्स मानेंगे क्रोमियम के, और सी टू ओ फोर पर जीरो होता है तो जीरो इक्वल टू एक्स, और एक्स का वैल्यू फाइंड करेंगे फिर थ्री आएगा, तो इसका क्या होगा क्रोमेट, क्योंकि इस केंद्रीय धातु परमाणु है तो थ्री होगा। शायद आपको समझ में ना आया होगा, हमको इतना पता है, प्रयास कीजिएगा, याद होता है ना तो आपको हम वीडियो बनाकर बताएंगे, एक बार कमेंट जरूर कीजिएगा। और ऑल सब्जेक्ट का जो पीडीएफ नोट्स लीजिएगा, नंबर ग्रुप में ऐड होगा, जहां से पूरे एग्जाम तक हेल्प मिलेगा, एग्जाम से पहले क्वेश्चन वोश्चन भी आएगा, सब मिलेगा आपको ग्रुप में, तो उसके लिए पीडीएफ लेना पड़ेगा आपको, ऑल सब्जेक्ट का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर मिलेगा, ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव सब। अगला क्वेश्चन है ट्विच ऑफ आयोडीन का विभिन्न अवयव क्या है। ये आपको जो बोतल में दिख रहा है ये ट्विच ऑफ आयोडीन है, ट्विच ऑफ आयोडीन आपको है, इसी प्रकार से बोतल मिलेंगे, देख लेना, अगर कभी खरीदने जाओ तो इस प्रकार का देख लेना, ट्विच ऑफ आयोडीन है ना।
ऐसा ना कि गलत थमा दे आपको। ये ट्विच ऑफ आयोडीन का बोतल है, ठीक है ना। अब, अ, मत समझ लेना कि कितना, देखिएगा बोतल में क्या होता है, दारू का बोतल, छोटी छोटी बोतल किसको क्या कहते हैं, निप कहते हैं ना, निप्स, निप्स कहते हैं निप कहते हैं, अब हमको नहीं पता क्या कहते हैं उसको, लोग कहता है निप कहता है, छोटा सा बोतल होता है, पहले होता था, अब तो बंद है बिहार में, छोड़ो बात करो, बिहार से बाहर जाओगे तो अभी भी ये मिलेंगे, निप कहते हैं जिसको, छोटा सा बोतल आता था, खूब मारता था, गर्दा उड़ा देता सब। देखो ट्विच ऑफ आयोडीन का विभिन्न अवयव क्या है, याद रखना, यहाँ पे विभिन्न अवयव क्या है, एल्को, यहाँ पे एल्कोहल, एल्कोहल और पानी में आयोडीन का दो से तीन परसेंट घोल है। जो ट्विच ऑफ आयोडीन क्या है उसमें याद रखना एल्कोहल और पानी का, एल्कोहल और पानी में आयोडीन का टू या तीन परसेंट घोल है, यानी आई टू, आई टू का एल्को, एल्कोहलिक घोल, एल्कोहलिक घोल आयोडीन का ट्विच, आयोडीन की ट्विच एक एंटीसेप्टिक घोल है। यह इथेनॉल और पानी के मिश्रण से आयोडीन को भंग कर तैयार किया जाता है। फिर समझना, देखो एल्कोहल जैसे ही आया था नहीं कि पक्का वो दारू लेवल का है। जो भी एल्कोहल वाला तत्व होगा, एल्कोहल वाला जो भी दारू होगा, तो उसको जब पियोगे तो आपको एल्कोहल लेखन लगेगा। पहले आप जब हाथ पर रखोगे ना तो ठंडा सा महसूस होगा, और जब हाथ पर रखोगे ना तो आपको लगेगा ठंडा सा, आप महकोगे तो एल्को, एल्कोहल लेकर महकेगा, आग पकड़ लेगा फटाक से, ठीक है ना। एल्कोहल और पानी के आयोडीन का, एल्कोहल और पानी के आयोडीन का टू से तीन परसेंट घोल है, मतलब विलयन है, यानी आई टू का मतलब आयोडाइड का एल्कोहलिक घोल, एल्कोहलिक घोल आयोडीन के ट्विच एक एंटीसेप्टिक घोल है, और यह इथेनॉल को पानी में मिश्रित करके आयोडीन को भंग करके प्राप्त की जाती है, इसे हम ट्विच ऑफ आयोडीन कहते हैं। और यह डिफिनीशन थोड़ा सा दूसरे लेवल का है, तो आपको एक बार याद करना पड़ेगा। अगले क्वेश्चन है, उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, इलास्टोमर। इलास्टोमर क्या है? प्राकृतिक इलास्टोमर का एक उदाहरण है। इलास्टोमर एक प्रकार का रबर है। रबर जानते हो, ये आपको नजर आ रहा है रबर, ये रबर है, आपने देखा होगा, ठीक है ना। रबर में लड़, पहले लड़की लोग बांधते जाएगा, चोटी बांधते रबर से, तो अब तो भिन्न भिन्न का आ गया एकदम। अगर ये रबर के बांध ले तो कहेगा, हमें बनबई हमारा चाहिए एकदम बढ़िया। ये अज-, हम लोग ये लगा रहे हैं, पहले लोग इससे लगाता था, इसको हम उल्टा करें, देखो ऐसे लड़कियां लोग ऐसे लगाती थी, आह ऐसे लगा के चलती थी खप्पा बांध के। इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं हेयर बैंड। क्या कहते हैं? हमारा हेयर बैंड यही है, हेयर बैंड देख रहे हैं ना, ये हमारा हेयर बैंड है, ठीक है ना। लो भाई ये हेयर बैंड है हमारा, ठीक है ना, हेयर बैंड है। अब लड़कियां लोग हेयर बैंड, अब रबर तो कोई उपयोग नहीं करता, रबर का काम सिर्फ मिठाई के डिब्बा बांधने में आता है काम, मिठाई का डिब्बा बांधने में तो गड्डी लपेटने में, दूसरा कोई काम नहीं आ रहा है। पहले लड़कियां लोग क्या करती थी, हाथ में कई रबर घूमती थी बांध बांध के। अरे हम लोग सब देखे हुए हैं, आप लोग नहीं पता, लेकिन हम लोग ऐसा जनरेशन से है ना, हम लोग ऐसे जनरेशन से हैं।
जो कुछ नहीं देखे और बहुत कुछ देख लिए। यानी कि आप देखो 2012 से पहले देखो कुछ नहीं था, 2012 के बाद देखो यार सब कुछ आ गया यार, क्या गजब बात है, ठीक है ना। तो याद रखना इलास्टोमर एक प्रकार का पॉलीमर एंड बहुलक होता है। पॉलीमर मतलब पॉलीथीन, पॉलीमर। तो इलास्टोमर एक प्रकार का पॉलीमर या बहुलक होता है। एक चिपचिपाहट के साथ इसमें प्रत्यास्थता का गुण भी होता है। एक चिपचिपाहट सा, जब रबर निकालोगे ना तो उसमें चिप, जैसे गोंद, गोंद देखे होंगे आप, फेविकॉल, फेविकॉल देखा चिपचिपाहट सा रहता है और फेविकॉल की तरह ही रबर बनता है और वो मुलायम होता है और रबर भी उसी को बनाया जाता है खींचकर। याद रखना यहाँ पे इलास्टोमर एक प्रकार का क्या है, पॉलीमर या बहुलक है, जो चिपचिपाहट के साथ, चिपचिपाहट के साथ प्रत्यास्थता का गुण होता है और यंग मापांक कम, इसका यंग मापांक कम होता है और उपज शक्ति उच्च होता है, उपज शक्ति उच्च होता है। उदाहरण के लिए प्राकृतिक रबर, नियोप्रीन, ये सब क्या है हमारा, आ, हमारा इलास्टोमर है, ठीक है ना। यहाँ पे इलास्टोमोर है। इलास्टोमोर एक प्रकार का रबर है, आप देख लो, जिसकी प्रत्यास्थता काफी उच्च होता है, प्रत्यास्थता का गुण भी होता है और यह यंग मापांक कम होता है और साथ में इसका उपज शक्ति काफी ज्यादा होता है, इसलिए कितना वो लमरा सकते हैं और लगा देते हैं। तो ये एक प्रकार का क्या बहुलक है, पॉलीमर। तो डिफिनेशन कैसे याद करोगे, तो इलास्टोमर एक प्रकार का पॉलीमर आई मीन बहुलक है, जो चिपचिपाहट के साथ प्रत्यास्थता का गुण भी होता है, यंग मापांक कम होता है और उपज शक्ति उच्च होता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, इलास्टोमर कहते हैं। उदाहरण के लिए हमारा प्राकृतिक रबर और हमारा नियोप्रीन इसका उदाहरण है। ऐसे रबर आपको नीचे दिख रहा है, रबर ही होता है एक प्रकार का। बीस नंबर क्वेश्चन आपको कार्बोहाइड्रेट क्या है। देखो कार्बोहाइड्रेट बहुत सारा, यहाँ पे नींबू है, किसको किसको नींबू, पानी आ गया होगा, केला है, यहाँ पे किशमिश है, काजू है, यहाँ पीन खजूर है, यहाँ पे बर्गर है का, हाँ जो भी हो, <laughs> यहाँ पे अंगूर है, काला अंगूर है। इससे क्या होता है, हमको कार्बोहाइड्रेट प्राप्त होता है। तो कार्बोहाइड्रेट क्या है, तो कार्बोहाइड्रेट प्राकृतिक में पाया जाने वाला एक ऐसा यौगिक है जिसमें कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन उपस्थित होता है। यानी कि कार्बोहाइड्रेट एक ऐसा तत्व है जो प्राकृतिक में पाया जाता है जिसमें हाइड्रोजन, कार्बन और ऑक्सीजन उपस्थित होता है। फिर से समझिए, कार्बोहाइड्रेट प्राकृतिक में पाया जाने वाला ऐसा यौगिक है जिसमें कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन उपस्थित होता है, उपस्थित हो रहता है। हम कार्बोहाइड्रेट हमारे जीवन में, जीवन को सुचारू रूप से चलाने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। क्या इसके बिना आप चला पाओगे जिंदगी? क्योंकि इसके बिना आपके आपको एनर्जी नहीं मिल पाएगा, आपके कार्बोहाइड्रेट कैलोरी नहीं मिल पाएगा, जिससे आपकी शक्ति कमेगा, बीमारियां होना शुरू होगी, तो आप दवाई खाना शुरू होगा। दवाई क्या इसी से बनता है?
और जब ये सब पूर्ति करके खाते रहोगे, सब चीज खाते रहोगे, तो आपको दवाई की आवश्यकता नहीं पड़ेगा। वही का कार्बोहाइड्रेट प्राकृतिक में पाया जाने वाला एक ऐसे यौगिक है जिसमें कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन भरपूर मात्रा में उपस्थित होता है, उपस्थित होता है। कार्बोहाइड्रेट हमारे जीवन को सुचारू, हमारे जीवन जो जिंदगी है उसको सुचारू रूप से चलाने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है, कार्बोहाइड्रेट कहलाता है। और कार्बोहाइड्रेट का इसका वर्गीकरण करें, 5 नंबर में पूछेगा, अगर ऐसे 2 नंबर में पूछेगा तो इतना ही पूछेगा। फिगर में आप देख सकते हो बहुत सारा कार्बोहाइड्रेट है, हलवा, नींबू, कुछ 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 सब ये कार्बोहाइड्रेट है, कुछ कुछ नहीं है। सब आप फिगर में आपको नजर आ रहा है ये कार्बोहाइड्रेट है। तो आपको पढ़ने में कैसा लगा, तो अगर थोड़ा भी समझ में आया होगा तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लेना, क्योंकि काफी मेहनत करके आपके लिए क्लास ली है। प्लीज मेरे दोस्त, तो thank you watching for this video. मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय मेरे दोस्त। चैनल को सब्सक्राइब करके पीडीएफ नोट जरूर लेने का प्रयास कीजिएगा। Thank you.